Chapter number two sources of corporate finance का full chapter explanation cum revision मैं ले रहा हूं। कितने मार्क्स का चैप्टर है, कौन से क्वेश्चंस कितने बार एचएससी कितने मार्क्स का पूछा गया, ये सब डिटेल में एक्सप्लेनेशन दूंगा। कुछ जगह पे मेरे शॉर्टकट स्टोरीज बनाए हुए हैं जिससे आपका पूरा का पूरा 15-16 पॉइंट एक मिनट के अंदर लर्न हो जाएगा, वो भी मैं बताऊंगा। जैसे कि यदि आपका एक क्वेश्चन है डिस्टिंग्विश बिटवीन इक्विटी प्रेफरेंस के 18 पॉइंट्स है, इसका जो स्टोरी है डॉली ब्यूटी पार्लर, ये एक मिनट के अंदर आपका लर्न हो जाएगा। इसमें क्या शॉर्टकट ट्रिक्स और टेक्निक्स है वो सब मैं बताऊंगा। तो जब आप पढ़ाई शुरू करोगे चैप्टर, डायरेक्टली इसमें बोलते ना ब्लाइंडली शुरू नहीं करना। सबसे पहले इधर आना, देखो अभी बोर्ड ने मार्क्स दिया है। अच्छा, आपका ओसी और इको में चैप्टर बाय चैप्टर मार्क्स है, एसपी में चैप्टर नंबर वन और टू मिलकर मार्क्स इन्होंने दिया है, कितना है 25। लेकिन हमने पुराने पेपर्स का एनालिसिस किया और हमने पाया कि ये चैप्टर 17 17 17 और बाय the way अक्टूबर 21 में 20 मार्क का आया था। तो आपको इस चैप्टर का इंपॉर्टेंस I hope समझ में आ रहा है। एक और चीज मैं आपको बताऊंगा, ये हुआ कितने मार्क्स का फर्स्ट और सेकंड चैप्टर 25, पेपर कितने मार्क्स का आता है 80। भाई 80 मार्क्स का 30% हुआ ना। और एक और चीज आपको बताता हूं, 3 4 5 जोड़ दो, 25 और 35
Sir sixty.
हुआ ना करीबन 55% पेपर पहले पांच चैप्टर में। लॉजिक समझ में आ रहा है? ये चैप्टर सेकंड चैप्टर कितने मार्क का है? 17 मार्क का। पहला और दूसरा ठीक है मिलकर 25। तो अभी हम आते हैं इस चैप्टर में sourcesofcorporatefinance में। अब ये एक लिस्ट दिया है ना। नॉर्मली स्टूडेंट्स क्या करेंगे, इस सीक्वेंस में शुरू करेंगे। अभी आपका स्टडी क्या होना चाहिए मैं आपको बताता हूं। आप ये इंट्रोडक्शन एक बार रीड करेंगे, मैं इसको अभी एक्सप्लेन करूंगा, फिर कुछ शॉर्टकट टेक्निक स्टोरी सब शुरू करूंगा। ये आप सिर्फ एक बार क्या करोगे, रीड करोगे। फाइनेंस क्या होता है कौन बताएगा? फाइनेंस मतलब पैसा। अच्छा, money means which is a medium of exchange. India में मनी किस रूप में? रुपीज रूप में। 2000 का नोट कैंसिल हो रहा है, वो 30 सितंबर बाद रुपी नहीं रहेगा। मनी मीडियम ऑफ एक्सचेंज है। अब मेरे पास बिजनेस के लिए 1 करोड़ आ रहा है, सोर्स हुआ मेरा, 1 करोड़ जा रहा है, एप्लीकेशन हुआ। ये सोर्स और एप्लीकेशन को क्या बोलते हैं?
फाइनेंस। समझ में आया? अब चैप्टर का नाम क्या है? सोर्सेज, मतलब पैसा कहां से आ रहा है। अच्छा, कहां पे जा रहा है? दो जगह पे जाएगा, फिक्स कैपिटल और वर्किंग कैपिटल। लेकिन ये चैप्टर में एप्लीकेशन दिया है नहीं, तो चैप्टर का नाम क्या है? सोर्सेज, मतलब पैसा कहां से आएगा। क्या आपको लॉजिक समझ में आया? तो और कॉर्पोरेट, कॉर्पोरेट मतलब कंपनी, कंपनी का फाइनेंस, उसमें भी सोर्सेज। अब शुरुआत किससे होगा? आपको एक स्टार्टअप शुरू करना है, it can be a hotel. एक करोड़ रुपए का सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं। ये आपका क्या हुआ? कैपिटल हुआ, do you agree? अब क्वेश्चन ये है, ये एक करोड़ रुपए जो आपका कैपिटल है, जो आपको धंधे में लगाना है, जो आपका प्रोजेक्ट कॉस्ट है, उसका एक करोड़ पैसा कहां से आएगा? कुछ पैसा आपके पास रहेगा, कुछ पैसा आप कर्जा लोगे। जैसे आप दस लाख की कार में चार लाख खुद का डालते हो, छह लाख कर्जा लेते हो, बोरोड, ओन्ड एंड बोरोड। तो जो सोर्स ऑफ फाइनेंस है उसमें एक ओन्ड है। ओन्ड मतलब क्या? खुद का पैसा। एक करोड़ का प्रोजेक्ट है, उसमें ऐसा सोचो आप फोर्टी लैक्स खुद का डाल रहे हो, तो आप बोरोड कितना करोगे? सिक्सटी लैक्स। अच्छा, ओन्ड कैपिटल को टेक्निकल भाषा में क्या बोलते हैं? Share capital. Share capital क्या है? जिस रकम से कंपनी शुरू हुई उसके छोटे-छोटे भाग करेंगे, हर एक भाग को क्या बोलेंगे? शेयर्स। एक कंपनी कितने प्रकार के शेयर्स इश्यू कर सकती है? दो, सेक्शन 43, दो प्रकार। उस दो प्रकार कौन से? इक्विटी प्रेफरेंस। और फिर धंधा शुरू होगा, धंधे में पैसा लगाया जाएगा, धंधे में प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट का एक हिस्सा डिविडेंड में जाएगा, जो डिविडेंड में नहीं जाएगा उसको क्या बोलते हैं? रिजर्व। वो रिजर्व वापस धंधे में लगाया तो रिटेन अर्निंग्स। तो शेयर्स और रिटेन अर्निंग्स जो कि रिजर्व है, दोनों क्या माना जाएगा? Owned capital. Shares के कितने प्रकार? इक्विटी और प्रेफरेंस। और बोरोड में ये जो कर्जा है, debenture, public deposit, bonds, ADR, GDR borrowed नहीं है, ये शेयर्स का रूप है, वो इधर आना चाहिए, ठीक है। Banks, financial institution, trade credit, ये बाल भारती वालों ने गलती किया, एडीआर जीडीआर बोरोड नहीं है, ठीक है, it is part of share capital, lock करके फिर इश्यू किया जाता है। वो इस वीडियो में जब एडीआर जीडीआर आएगा तब मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। इतना समझा? ये आपको रट्टा नहीं मारना है, ये आपको रीड करना है, बट इसका एक बहुत खास रेलेवेंस है। उन्होंने सपोजिटली शेयर्स के बारे में पूछा, तो आप क्या कर सकते हो, इतना आप ड्रॉ कर सकते हो, छोटा सा, समझ में आ रहा है? ये ड्राइंग समझ में आ रहा है? या इक्विटी शेयर्स पूछा तो आप इतना ड्रॉ कर सकते हो। शेयर्स में दो प्रकार, ये आपका चार्ट बन जाएगा, ठीक है। और मे बी सपोजली ओन्ड और बॉरोड का कुछ पूछा, ओन्ड कैपिटल के फीचर्स है बॉरोड, तो आपका अगेन एक छोटा सा चार्ट बनेगा। सो बोलने का तात्पर्य, ये चार्ट आप कई जगह पे यूज कर सकते हो। चार्ट के बिना आपको, चार्ट के वजह से आपको मार्क्स बहुत अच्छा मिलेगा। अब सवाल यह है, अभी आप लर्निंग, स्टडिंग एंड लर्निंग शुरू करोगे, सो आपका पहला पेज क्या है? रीडिंग फॉर नॉलेज, उसमें कुछ सिर्फ अंडरस्टैंडिंग, not memory. आपको कंसेप्ट समझ में आया इतना, अब आपका स्टडी शुरू होगा। अब हम दिमाग लगाते हैं। ये सोर्स ऑफ ओन्ड कैपिटल, ये सिंपल सा है, ये आपको रीड करना है, इसके ऊपर कुछ नहीं करना, ठीक है। नेक्स्ट, अब ये शेयर्स, मीनिंग ऑफ शेयर्स इतना दिया है, मैं आपको एक ऐसा टेक्निक बताऊंगा जिससे आपके स्टार्टिंग के सात आठ पेज ऐसे हो जाएंगे। फीचर्स ऑफ इक्विटी शेयर, अच्छा ये फीचर्स ऑफ इक्विटी शेयर आपको एक बार बताओ कितने मार्क का आता है। ये देखो इधर फीचर्स ऑफ इक्विटी शेयर, ये देखा गया है कि फुल आखिरी क्वेश्चन आएगा, ये जो आपका लास्ट क्वेश्चन आता है ना, फुल बड़ा क्वेश्चन, I think दस मार्क का आता है, आठ मार्क का आता है, आठ मार्क का, तो ये आपका आठ मार्क का आएगा। अब मैं आपको एक आइडिया बताता हूं, ये आइडिया आपको बहुत काम में आएगा। ये आइडिया ऐसा है कि क्यों ना आप इक्विटी शेयर्स का जो फीचर्स है उसके बाद जो प्रेफरेंस शेयर के फीचर्स है, ये दो ना करके आप डायरेक्टली शुरू करोगे इस चैप्टर को डिस्टिंग्विश के साथ। अच्छा, डिस्टिंग्विश आपने किया, यहां पे ग्यारह पॉइंट्स दिए हुए हैं। ये डिस्टिंग्विश में आपके तीन क्वेश्चन एक साथ होंगे, इक्विटी शेयर के फीचर्स, प्रेफरेंस शेयर्स के फीचर्स और डिस्टिंग्विश, तीन एक साथ होंगे। अभी एक क्लियर इंफॉर्मेशन है, यदि आपको पचानवे अट्ठानवे चाहिए, उस लेवल पे आप अटेम्प्ट करना चाहते हो, तो ग्यारह पॉइंट सी डिस्टिंग्विश में चार मार्क का है, तो बच्चे अक्सर बोलते हैं सर चार पॉइंट लिखना चाहिए, मैं बोलता हूं नहीं दस लिखो, स्टार्टिंग में आता है, आई थिंक नंबर थ्री में रहता है, तो आपका इंप्रेशन क्रिएट होता है। तो जब फीचर्स आएगा आठ मार्क का, तो मैं आपसे फिफ्टीन पॉइंट्स एक्सपेक्ट करता हूं, बट डिस्टिंग्विश में कितने दिए हुए हैं, ग्यारह। अब मैं आपको एक आइडिया बताता हूं, आप देखो फीचर्स ऑफ इक्विटी, ये फीचर्स ऑफ प्रेफरेंस और एक डिस्टिंग्विश। ये डिस्टिंग्विश में मैंने अठारह पॉइंट बनाए और सबसे इंपॉर्टेंट ये अठारह पॉइंट लर्न करने के लिए मैंने एक डॉली ब्यूटी पार्लर की स्टोरी बनाई है, जिससे आपका एक मिनट के अंदर ये अठारह के अठारह पॉइंट्स लर्न हो जाएगा। तो आप तीन क्वेश्चन एक साथ कर रहे हैं, तो एक आइडिया लगाते हैं इसमें सिंपल सा इक्विटी और प्रेफरेंस का। अब क्या करेंगे, ये left hand side equity, right hand side preference है। इक्विटी शेयर को कैसे डिफाइन किया है कंपनीज एक्ट में? इक्विटी शेयर्स वो शेयर्स है जो प्रेफरेंस शेयर्स नहीं है, और प्रेफरेंस शेयर्स वो शेयर्स है जिनको डिविडेंड पहले मिलता है और कंपनी बंद होने के बाद रिपेमेंट ऑफ कैपिटल पहले मिलता है। अच्छा, डिविडेंड क्या रहेगा? इक्विटी को फ्लक्चुएटिंग और प्रेफरेंस को फिक्स्ड रहता है। Also known as ordinary capital, risk capital क्यों बोलते हैं? क्योंकि डिविडेंड आखिरी में, रिपेमेंट ऑफ कैपिटल आखिरी में। प्रेफरेंस को क्यों सेफ बोलते हैं या इन्वेस्टर कॉशियस क्यों बोलते हैं? क्योंकि रेट ऑफ डिविडेंड फिक्स रहता है और कंपनी बंद हो जाएगी तो इक्विटी से पहले पैसा मिलेगा। फेस वैल्यू इसका कम रहेगा इक्विटी शेयर का, प्रेफरेंस का ज्यादा रहेगा। पीरियड ऑफ टाइम, आज मैंने इक्विटी शेयर इश्यू किया तो मैं लौटाऊंगा ही नहीं। कोलगेट कंपनी सुना है, 200 साल पुरानी, मोमबत्ती है ना, और साबुन पहले बेचती थी। I think eighteen nineties में उन्होंने शुरू किया टूथपेस्ट का काम, ठीक है। ड्रम में टूथपेस्ट डालते थे, फिर बाद में ट्यूब I think eighteen nineties में उन्होंने शुरू किया। 200 साल पुरानी कंपनी, सो अभी तक चल रही है। तो इक्विटी शेयर कैपिटल वक्त के साथ साथ बड़ा होगा, लेकिन इक्विटी शेयर कैपिटल मैं आपको वापस नहीं करूंगा क्योंकि वो परमानेंट है। आपको वापस चाहिए तो आप कहाँ बेचोगे? शेयर बाजार में। प्रेफरेंस शेयर्स में आपको वापस कितने साल के अंदर करूंगा? 20 साल। तो परमानेंट नहीं है। कौन सा परमानेंट है? इक्विटी। और प्रेफरेंस रिडीमेबल है, मतलब लौटाना पड़ता है। नाउ नेचर ऑफ इन्वेस्टर, कौन रिस्क वाला है? इक्विटी। कौन रिस्की वाला है? प्रेफरेंस। मैंने उल्टा तो नहीं कर दिया, अभी सीधा कर देते हैं। रिस्की कौन है? इक्विटी। और सेफ, सेफ वाला कौन है? Preference. Okay, rate of dividend किसका फ्लक्चुएटिंग है, किसका फिक्स्ड है? प्रेफरेंस। टाइप्स, इक्विटी के दो टाइप्स है, कौन से? वोटिंग राइट्स विद डिफरेंशियल। मैं आपको एक एग्जांपल, आपकी जो भी बुक है वहां पे लिख लो, टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स के दो शेयर है। ये जो ऊपर है ना, ये लोग मीटिंग अटेंड कर सकते हैं और वोट कर सकते हैं। इनका शेयर का दाम पाँच सौ साढ़े पाँच सौ है। ये भी डिफरेंशियल राइट्स, ये लोग मीटिंग अटेंड नहीं कर सकते, उसका शेयर का दाम दो ढाई सौ रुपया है। सो इक्विटी शेयर के दो ही प्रकार पॉसिबल है, कौन से? With normal voting rights, with differential right. Differential right वाले मीटिंग अटेंड नहीं कर सकते, वोट नहीं कर सकते। ऐसे टाटा मोटर्स ने इश्यू किया है। और प्रेफरेंस के आठ प्रकार है। ये टाइप्स ऑफ हम प्रेफरेंस में आठों प्रकार देखेंगे, cumulative, non cumulative, participating, non participating, convertible, non convertible, redeemable, irredeemable. Okay, preference, पहले डिविडेंड किसको दिया जाएगा? पहले डिविडेंड किसको दिया जाएगा? प्रेफरेंस। आखिर में किसको दिया जाएगा? Equity. Okay, right share. Right shares क्या है? मैंने एक करोड़ रुपए का शेयर कैपिटल का पैसा लिया, मुझे और पचास लाख की जरूरत है एक्सपेंशन के लिए, तो मैं एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर होल्डर को बोलूंगा क्या आप और पैसा देने के लिए तैयार है? बाहर से शेयर्स का पैसा लेने से पहले एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर होल्डर्स को मैं ऑफर दूंगा, वो उनका हक है, वो एक्चुअली इक्विटी शेयर है बट राइट्स है, तो उस शेयर को क्या बोलेंगे? राइट शेयर। वो किसको दिया जाता है ऑफर? इक्विटी को। प्रेफरेंस को राइट्स कभी नहीं मिलता, ठीक है। फिर बोनस शेयर्स, बोनस शेयर्स क्या है? फुकट के शेयर्स डिविडेंड के रूप में दिया जाएगा। किसको दिया जाएगा? इक्विटी को। प्रेफरेंस को बोनस नहीं मिलता। परमानेंट, कौन सा परमानेंट है? कौन सा रिडीमेबल है, मतलब परमानेंट नहीं है प्रेफरेंस। कन्वर्जन, कौन किसमें कन्वर्ट होता है? इक्विटी कन्वर्ट होता है प्रेफरेंस में, नॉट पॉसिबल। प्रेफरेंस कन्वर्ट होएगा यदि वो कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर्स है तो, वरना वो कन्वर्ट नहीं होगा। फिर return of capital, equity share holder को पैसा कब दिया जाएगा? लास्ट में, प्रेफरेंस को उससे पहले। कैपिटल एप्रिसिएशन, शेयर बाजार में किसके शेयर की ज्यादा बढ़ोतरी होगी? इक्विटी की, क्योंकि उसका रेट ऑफ डिविडेंड फ्लक्चुएटिंग है। प्रेफरेंस का बढ़ोतरी बहुत कम होगी। मैनेजमेंट, कौन मीटिंग अटेंड कर सकता है? इक्विटी। कौन वोट कर सकता है? कौन मैनेज कर सकता है? Equity. Preference share holders meeting attend नहीं कर सकते, वोट नहीं कर सकते, देयरफॉर मैनेज नहीं कर सकते। वाइंडिंग अप, वही इनको लास्ट में रिपेमेंट किया जाता है और प्रेफरेंस को सेकंड लास्ट, मतलब पहले प्रेफरेंस को और आखिर में इक्विटी। ये कितने पॉइंट दिए मैंने? अठारह। मैंने आपको प्रॉमिस भी किया था मैं एक स्टोरी बताऊंगा, तो मैं आपको एक डॉली ब्यूटी पार्लर का स्टोरी बताता हूँ अठारह पॉइंट्स का, जिससे आपके अठारह के अठारह पॉइंट्स लर्न हो जाएंगे। और एक और खासियत, आने अभी यही वीडियो में मैं जब शेयर्स और डिबेंचर्स का एक्सप्लेन करूंगा उसमें डॉली ब्यूटी पार्लर का ही स्टोरी, बस पॉइंट्स को थोड़ा ट्वीक करके यही पॉइंट्स के आसपास मैंने बनाया। Let us start. पहला, अभी एक पिक्चर थी जॉली एलएलबी, ऐसे सोचो उसकी एक बहन है, उसका नाम है डॉली, ऑल्सो नोन एज, उसका एक और नाम है। वो फेस के मेकअप के लिए बहुत टाइम लगाती है पर उसका नेचर अच्छा है, ठीक है। ऑल्सो पहले क्या है, डॉली एलएलबी की बहन का नाम क्या है? Also known as Jolly. अब तीन तो याद रहेगा, फेस के मेकअप के लिए बहुत ज्यादा टाइम लगाती है पर उसका नेचर अच्छा है। अब वो जाती है उसके ब्यूटी पार्लर में, उसका एक टेबल है, उसमें एक रेट कार्ड है, ठीक है, वो और वो यूनी सैलून है मेल और फीमेल दोनों के लिए, तो रेट कार्ड है। एक आदमी आता है, वो देखता है कौन कौन से टाइप्स ऑफ सर्विसेज है। क्विकली वापस शुरू करो। पहला क्या पॉइंट है, अब मीनिंग स्टैंडर्ड रहेगा। फिर ऑल्सो नोन एज फेस के मेकअप के लिए बहुत टाइम लगाती है पर उसका नेचर अच्छा है। ब्यूटी पार्लर में है, खड़ी हुई है, टेबल में क्या है, रेट कार्ड। एक आदमी आता है, क्या बोलता है, टाइप्स ऑफ सर्विसेज देखता है, तो बोलती है तू कुछ भी कर ले, तेरे को जो सर्विस देने का प्रेफरेंस किसका है, मेरा है। वो बोलता है डॉली जी ऐसा मत करो, मुझे वोटिंग करने का मौका दो। तो वो बोलती है ऑल राइट वोटिंग कर। वो वोटिंग करता है राइट हाथ से, देखो वोटिंग करता है राइट हाथ से, और वो बोलती है चल एक बोनस मेरी तरफ से। जब राइट हाथ से वोटिंग करता है उसमें क्या निकलता है, हेयर कटिंग। बोलती है एक बोनस मेरी तरफ से, हेयर कलरिंग। अब वो पतंजलि राम रामदेव बाबा की फैन रहती है, मॉडिफाई दूसरे में किया हुआ है, ठीक है। तो वो बोनस क्या बोलती है, एक बोनस मेरे तरफ से। वो क्या करती है, अब रामदेव बाबा की फैन रहती है, पतंजलि आयुर्वेदा ग्रीन, तो उसका हेयर परमानेंटली कन्वर्ट कर देती है इनटू ग्रीन, बट उसमें एक रिस्क रहता है। रिस्क क्या, गाय भैंस उसके पीछे पड़ जाते हैं। अब वो बोलती है कि तेरा मैंने फ्री तेरे को कटिंग भी किया, फ्री कलरिंग भी दिया, एक काम कर पांच हजार रुपए निकाल, रिटर्न ऑफ कैपिटल पांच हजार मांगती है, ठीक है। वो उससे वसूलती है, वो देता है, अब उसका शेयर बाजार में दाम बढ़ जाता है, वो बोलती है आज का मैनेजमेंट बहुत अच्छा हुआ, और लास्ट में वाइंड अप करके जाती है। एक क्विक रिवीजन, पहला क्या होगा? मीनिंग, मीन स्टैंडर्ड मीनिंग, ठीक है, फिर ऑल्सो नोन एज, फिर फेस के मेकअप के लिए बहुत ज्यादा टाइम लगाती है और उसका नेचर अच्छा है। अब पार्लर में टेबल में क्या पड़ा हुआ है? रेड कार्ड। वो आदमी आता है, क्या देखता है? टाइप्स। वो क्या बोलती है? कुछ भी कर ले, प्रेफरेंस मेरा रहेगा। फिर वो बोलता है वोट तो करने दो, कौन से हाथ से वोट करता है? राइट। बोलती है एक बोनस मेरे तरफ से। उसके बाद क्या होता है? बोनस में क्या आता है? कलरिंग। वोटिंग में क्या आता है? कटिंग, कलरिंग। वो कलर कलरिंग कर लेती है, उसका परमानेंटली हेयर कन्वर्ट हो जाता है इनटू ग्रीन, पर उसमें रिस्क रहता है, गाय वैसे पीछे पड़ जाती है। बोलती है रिटर्न ऑफ कैपिटल निकाल पांच हजार रुपया, वो देता है। शेयर बाजार में बढ़ोतरी होती है, कैपिटल एप्रिसिएशन। बोलती है आज का मैनेज अच्छा हुआ, और धंधा वाइंड अप करके शटर लगा के जाती है घर। लॉजिक समझ में आया? नाउ एक आपको एक आइडिया बताता हूं जिससे आपका आसान हो जाएगा। आपने पहला क्वेश्चन कौन सा किया? आपने स्टार्ट से शुरू नहीं किया, इक्विटी और प्रेफरेंस से शुरू किया और उसके अठारह पॉइंट्स लर्न कर लिए। अब वापस मैं पीछे जाता हूं ये चैप्टर के, आप सीक्वेंस में आपको बता रहा हूं जिससे आपका आसानी होगा, और ये सीक्वेंस में ऐसे नहीं बता रहा हूं, बीस बाईस साल का अनुभव से बता रहा हूं, इससे आपको आसानी होगी। आप स्टार्टिंग से ही जाओगे, जितना टाइम लगेगा उससे ये कम टाइम में मैं आपका खत्म करवा दूंगा। अब पहला क्वेश्चन क्या है? अब देखो डिबेंचर्स का इधर इन लोगों ने फीचर्स बोला है, और ऊपर देखो स्टार्ट का क्वेश्चन, शेयर्स के फीचर जो सबसे ऊपर है। नाउ ये दो फीचर्स, वही आप लॉजिक लगाओ, आप शेयर्स के फीचर्स और डिबेंचर के फीचर्स अलग अलग क्यों कर रहे हो? आप एक साथ करोगे तो भी आपका काम हो जाएगा। नाउ यहाँ पे देखो एंड में इन लोगों ने शेयर्स और डिबेंचर्स का फीचर्स दिया है। सो मैं आपको एक आइडिया बताता हूँ। यहाँ पे मैं आपको पहले शेयर्स और डिबेंचर्स का देखो कितने बार एग्जाम में पूछा हुआ है, तो इसके सेम पॉइंट्स है, सेम मतलब स्लाइट मॉडिफिकेशन है, मैं एक एक करके एक्सप्लेन करता हूँ। इसका भी डॉली ब्यूटी पार्लर के स्टोरी के मदद से किया तो आपका कितने छह क्वेश्चन एक साथ होते हैं। Features of equity, features of preference, distinguish between equity preference, features of shares, features of debentures, distinguish between shares and debentures, छह क्वेश्चन। लॉजिक समझ में आया? अब शेयर्स और डिबेंचर, कॉमन सेंस बताओ, शेयर्स कौन सा कैपिटल है? Owned capital. Debentures कौन सा है? Borrowed capital. आप शेयर है तो आपको क्या कहला जाएगा? Share holder. आप डिबेंचर आपको क्या कहला जाएगा? Debenture holder. आपको प्रूफ में क्या दूंगा? Share certificate. आपको क्या दूंगा? रिटर्न्स में क्या दूंगा? इधर क्या दूंगा? Interest. Shares will be dividend किस रूप में रहेगा? भाई थोड़ा उत्साह ला जिंदगी में। शेयर्स किस रूप में रहेगा? डिविडेंड किस रूप में रहेगा?
बोनस है त्या
Preference fixed, equity fluctuating, interest किस रूप में रहेगा? इसमें भी आप एक पॉइंट जोड़ सकते हो, इंटरेस्ट टैक्स डिडक्टेबल होता है, डिविडेंड टैक्स डिडक्टेबल नहीं होता है।
ओके, फेस वैल्यू क्या है शेयर्स का? दो रुपए दस रुपए, इसके ज्यादा। पीरियड ऑफ टाइम, शेयर्स क्या लॉन्ग टर्म है, ये मीडियम टर्म और शॉर्ट टर्म है। नेचर, ये कौन सा कैपिटल है? ओनरशिप। ये कौन सा है? बोरोड है। इस प्रूफ में मैंने ऑलरेडी बता दिया, share certificate, share holder, debenture holder, legal status कौन है? आप ओनर हो, आप कौन हो? कर्जदार हो, क्रेडिटर हो। फिर रेट ऑफ रिटर्न, इक्विटी को फ्लक्चुएटिंग और प्रेफरेंस को फिक्स्ड, इंटरेस्ट क्या है? फिक्स्ड है। वोटिंग राइट्स, शेयर होल्डर्स को राइट टू वोट और डिबेंचर होल्डर को राइट टू वोट नहीं है। उसके बाद कन्वर्जन, क्या शेयर्स कन्वर्ट होएगा इनटू डिबेंचर्स और डिबेंचर कन्वर्ट होगा? यस। रिटर्न, कंपनी बंद हो जाएगी तो पहले पैसा किसको दिया जाएगा? डिबेंचर, फिर शेयर्स, उसमें भी पहले प्रेफरेंस, आखिर में इक्विटी। पोजीशन ऑन लिक्विडेशन, सबसे लास्ट किसको दिया जाएगा? शेयर होल्डर्स, क्योंकि शेयर्स है तो शेयर को लास्ट में और उसके पहले debentures. Okay, position in balance sheet, जैसे आपका ड्राइंग रूम और किचन है तो वैसे बैलेंस शीट लायबिलिटी साइड, उसमें सबसे पहला हेडिंग शेयर कैपिटल, उसमें इक्विटी प्रेफरेंस शेयर्स आएगा। फिर लोन्स, लोन्स के अंदर सिक्योर्ड अनसिक्योर्ड, मतलब दोनों का लायबिलिटी साइड में पोजीशन अलग आएगा। लायबिलिटी साइड में सबसे पहले शेयर कैपिटल आएगा, उसके बाद अलग हेड है लोन्स, उसके अंदर डिबेंचर्स आएगा। अच्छा, मैंने शेयर्स का पैसा लिया, मैं कुछ गिरवी रखूंगा? नहीं, अनसिक्योर्ड। डिबेंचर का पैसा लिया, कुछ गिरवी रखूंगा? यस, सिक्योर्ड डिबेंचर में गिरवी रखते हैं। और मार्केट वैल्यू किसका ज्यादा बढ़ेगा? शेयर्स का, डिबेंचर्स का कम बढ़ेगा, क्योंकि रेट ऑफ रिटर्न फिक्स्ड है डिबेंचर का, कम रहता है लेकिन फिक्स्ड रहता है। डिडक्शन एज एक्सपेंसेस दिया हुआ है। डिविडेंड टैक्स डिडक्टेबल नहीं है, इंटरेस्ट टैक्स डिडक्टेबल है, है क्यों? सेक्शन 36 इनकम टैक्स एक्ट 1961 के तहत, ठीक है ना। फॉरफिटेड, आपने मुझे दस रुपए का छह रुपए दे शेयर्स का, क्या मैं आपके शेयर जब्त कर सकता हूँ? Yes, as a result of non payment of remaining four rupees. आपने मुझे एक लाख दिया, मैं प्रॉमिस किया अस्सी हजार दिया, बीस हजार बाकी है, क्या मैं आपका डिबेंचर जब्त कर सकता हूँ? नो भाई, नहीं तो मैं हर कर्जा लूंगा और जब्त करना शुरू कर दूंगा, कर्जा जब्त नहीं किया जा सकता। कितने पॉइंट है बेटा इसमें? अठारह। मैंने आपको क्या बताया था, डॉली ब्यूटी पार्लर का स्टोरी थोड़ा मॉडिफाई करके करोगे तो आपके अठारह के अठारह पॉइंट्स लर्न हो जाओगे। तो अभी अभी मैं आपको डॉली के पास ले चलता हूँ। हाँ, आ गई। स्टैंड पहला पॉइंट क्या है? मीनिंग। अच्छा, ऑल्सो कॉल्ड एज ना, डिबेंचर का derive from Latin word debere है, लेकिन आप ऑल्सो नोन एज नहीं है। तो उसी पहले में क्या था, इक्विटी शेयर प्रेफरेंस शेयर में ऑल्सो कॉल्ड एज, लेकिन नेक्स्ट क्या था, फेस के मेकअप के लिए बहुत टाइम लगाती है पर उसका नेचर अच्छा रहता है, ठीक है। फेस के मेकअप के लिए बहुत टाइम लगाती है पर उसका नेचर अच्छा रहता है। अब वहां पे नेक्स्ट क्या था, रेट कार्ड था इक्विटी और प्रेफरेंस का। इसके बजाय आप सोचो सेम पार्लर में टेबल के बजाय back side of the wall सोचो, वॉल में एक सर्टिफिकेट लगाया हुआ है, जैसे डॉक्टर के क्लिनिक में सर्टिफिकेट रहता है, उस सर्टिफिकेट जो रहता है वॉल में लगाया हुआ है, उसके दो भाग किए हुए हैं। लेफ्ट हैंड साइड में अब सर्टिफिकेट में रहेगा मालिक का नाम, ओनर, ठीक है, और उसका लीगल स्टेटस, और मालिक को रिटर्न और रेट ऑफ रिटर्न। देखो आपके नौ पॉइंट तो ऐसे हो गए। पॉइंट नंबर वन क्या है? फेस वैल्यू। फेस के मेकअप के लिए बहुत टाइम लगा दिया पर उसका नेचर अच्छा है। फिर दीवार में क्या है? सर्टिफिकेट। लेफ्ट हैंड साइड में क्या है? ओनर और legal status. Right hand side में क्या है? रिटर्न और रेट ऑफ रिटर्न, ठीक है। अब याद है वो राइट हाथ से वोट करता है, फिर उसके बाद वो हेयर कलरिंग करती है, कन्वर्शन हो जाते हैं इनटू परमानेंटली हो जाते हैं, बट यहाँ पे परमानेंट भी आप डाल सकते हो पॉइंट, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, अभी थोड़ा स्टोरी में मैंने मॉडिफाई किया है, वो वोट करता है, कलरिंग आता है, वो कन्वर्ट करती है इनटू ग्रीन कलर, ठीक है ना, और उसको बोलती है बारहवां पॉइंट है, बारह हजार रुपए निकाल। अब वो बोलता है बारह हजार कलरिंग के लिए, दरवाजा खुला रहता है, वो भाग जाता है, ठीक है, वो पीछा करती है लेकिन मिलता नहीं है। लास्ट में उसको क्या करना पड़ता है, डॉली को bad debts deduction as expense दिखाना पड़ता है। अब वो बैड डेट्स दिखाती है, कलरिंग का उसका पैसा गया तो उसका बैलेंस शीट खराब होता है, उसकी वजह से डॉली का धंधा लिक्विडेट होता है, और धंधे के लिए उसने जो गोल्ड सिक्योरिटी के तौर पर गिरवी रखा था बैंक वो जब्त कर लेता है और मार्केट वैल्यू में बेच देता है। वापस से point number one, face value, face के मेकअप के लिए बहुत टाइम लगाती है पर उसका नेचर अच्छा है। दीवार में लेफ्ट हैंड साइड ओनर, उसके बाद legal status, right hand side return और रेट ऑफ रिटर्न, फिर वोटिंग राइट्स, फिर कन्वर्जन, उसके बाद में रिटर्न मांगती है, वो पैसा नहीं देता है, भाग जाता है, तो बैड डेट्स हो जाता है, तो क्या होता है डिडक्शन एज एक्सपेंसेस, उसके बाद बैलेंस शीट, बैलेंस शीट उसका खराब हो जाता है, फिर धंधा लिक्विडेट हो जाता है, सिक्योरिटी के तौर पर गोल्ड दिया हुआ बैंक फॉरफिट कर लेता है और वो मार्केट वैल्यू में बेचता है। अब आपको एक खासियत बताता हूँ, यही बारह पॉइंट्स, अच्छा बॉन्ड्स जो इधर दिया आपके नोट्स में, बाल भारती में एक आगे इन लोगों ने दिया है बॉन्ड्स, ठीक है, मैं आप थोड़ा सा ऊपर ले जाता हूं आपको और बताता हूं बॉन्ड्स का जो फीचर्स है, ठीक है, ऊपर आएगा आपका बॉन्ड्स, हाँ ये रहा बॉन्ड। सो आप क्या करो, यहां से मत करो, यही जो पॉइंट्स है आपके शेयर कैपिटल के, आप यही सेम, ठीक है ना, लगभग सेम ही पॉइंट्स है, कोई दिक्कत नहीं है। यही पॉइंट्स, ओनर कौन है, डिबेंचर होल्डर के बजाय क्या आएगा, बॉन्ड होल्डर, रिटर्न्स में क्या आएगा, इंटरेस्ट, प्रूफ के तौर पर क्या दिया जाएगा, बॉन्ड सर्टिफिकेट, लिक्विडेशन में पहला किसको पैसा दिया जाएगा, बॉन्ड्स को। So same points same story आप बॉन्ड्स में यूज कर सकते हो, तो आपका क्वेश्चन नंबर सेवन कंट्रोल में आ जाता है। लॉजिक समझ में आ रहा है? ओके, अभी डॉली को अभी हम छोड़ेंगे नहीं कि मैडम रुको, आपको और एक जगह हेल्प करना है। वो क्वेश्चन है ओन्ड और बोरोड कैपिटल, आपके बाल भारती में मैं दिखा दूं। सो, आपका सीक्वेंस ऑफ स्टडी क्या रहेगा, कौन बताएगा? पहला इक्विटी प्रेफरेंस, दूसरा शेयर डिबेंचर्स, तीसरा बॉन्ड जो ऑटोमेटिक शेयर डिबेंचर में हो चुका रहेगा, चौथा, ठीक है, चौथा आप क्या करोगे, शेयर्स डिबेंचर्स, इक्विटी प्रेफरेंस और ओन्ड कैपिटल बोरोड कैपिटल। अब एक बात बताओ, ओन्ड कैपिटल क्या है? शेयर कैपिटल। बोरोड कैपिटल क्या है? डिबेंचर्स। ओके, ओन्ड कैपिटल में रिटर्न में क्या दिया जाएगा?
डिविडेंड। बोरोड कैपिटल में क्या दिया जाएगा? ओके, डिविडेंड का, अच्छा डिविडेंड का ही अभी छोड़ो मत उसको। डिविडेंड का रेट क्या है?
Fluctuating.
On equity and fixed on preference. Borrowed capital में रेट क्या है?
Fixed.
अच्छा, अब डिविडेंड में रहो, डिविडेंड कहां पे डिक्लेयर होगा? एजीएम, मतलब वोटिंग, मतलब management. Borrowed capital can not attend, can not vote, can not manage, they can attend, vote, manage. Point समझ में आ रहा है? सो सेम पॉइंट जो शेयर्स और डिबेंचर्स का था लगभग वो इधर लागू होगा। सो, इसका भी जो ओन्ड और बोरोड कैपिटल जो है, आप सेम स्टोरी बना के जो शेयर्स डिबेंचर शेयर ओल्ड कैपिटल है, आपका डिबेंचर्स बोरोड कैपिटल है, आप सेम जो स्टोरी मैंने आपको बताया वो आप यूज करो। मैं आपको स्टोरी भी दिखा दूं तो उसको अलग से करने की जरूरत नहीं है। सेम लगभग सेम पॉइंट्स है, पॉइंट्स मैंने कम कर दिए हैं। देखो सेम डिबेंचर का जो था कम पॉइंट्स है। सो ओन्ड और बोरोड। अभी आप बोलोगे एक क्वेश्चन का रेलेवेंस कितना है, ये भी आप एक बार देख लेना कि मैं आपको यहां से दिखाता हूँ। ये ओन्ड और ये देखो शेयर्स डिबेंचर्स कितने बार पूछा दिख रहा है, ये क्लियर कट है ना। आप पिछले 50 बोर्ड के, और भाई मैंने तो सारे एक एक पेपर को पूरा आग फाड़ फाड़ के देखा हुआ है। आप कोई भी पेपर में फीचर्स ऑफ इक्विटी पाएंगे, types of preference, types of debenture, features of equity, features of preference, feature, ये छह में से दो तो आपको मिलना ही है, कोई भी पेपर देख लो। सो, अभी देखो ये 2023 में पूछा है, ठीक है ना, शेयर्स और डिबेंचर। तो अगले पेपर में हो सकता है लोग टाइप्स ऑफ डिबेंचर पूछे, वो लॉजिक वो लोग यूज करें। और हम पीछे आते हैं, मैं अभी टाइप्स ऑफ प्रेफरेंस थोड़ी देर में लेने वाला हूं। ये देखो ये कौन सा है, इक्विटी प्रेफरेंस, देखो कितने बार पूछा है, बस आपका स्टोरी से हो जाएगा। और मैंने ओन्ड और बोरोड को थोड़ा लेट लिया है, वो भी आपका आप अटेम्प्ट कर सकते हो, हालांकि वो कम भी पूछा हुआ रहेगा। देखो शेयर्स और बॉन्ड्स, यहाँ पे फीचर्स और बॉन्ड्स पूछा गया, आपको अलग से लर्न करना ही नहीं है। आपने डिबेंचर कर लिया तो आपको बॉन्ड्स करने की जरूरत, सिर्फ एक ख्याल रखना, बॉन्ड्स हमेशा अनसिक्योर्ड होता है, सिक्योर्ड कम होता है, पॉसिबिलिटी है सिक्योर्ड, लेकिन डिबेंचर हमेशा सिक्योर्ड रहेगा। और मैंने यहाँ पे ओन्ड और बोरोड देखो पूछा तो एग्जाम में, सो, जो भी आज लिया एचएससी में पहले कभी ना कभी आया ही है। मैक्सिमम कौन सा आया है, इक्विटी प्रेफरेंस, शेयर्स डिबेंचर्स, और अभी जो लूंगा types of preference, types of debenture, ये चार में से एक मैं हमेशा 99% बोलता हूँ, नो 99, 100%, एक तो आएगा ही, एक तो आएगा ही। इतने बार पूछा है तो साफ है इंपॉर्टेंस। अब मैं आपको नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बताऊंगा टाइप्स ऑफ प्रेफरेंस, और उसमें भी एक खास आपके लिए मैंने किया हुआ है, कौन सा टाइप्स ऑफ प्रेफरेंस का मैं एक स्टोरी पहले मैं शॉर्ट में एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है, और आपको ये स्टोरी जो है पार्टी की वो बताता हूँ। तो अभी हम आते हैं टाइप्स ऑफ प्रेफरेंस। मुझे बताओ आपका सीक्वेंस क्या होगा पढ़ाई का, पहला क्या होगा, इक्विटी प्रेफरेंस डिस्टिंग्विश मतलब फीचर्स हो जाएगा, फिर शेयर डिबेंचर्स मतलब फीचर्स और फीचर्स हो जाएगा, डिस्टिंग्विश हो जाएगा, इक्विटी प्रेफरेंस के भी डिस्टिंग्विश हो जाएगा, फिर बॉन्ड्स, फिर ओन्ड बोरोड। कितने हुए आपके क्वेश्चन? करीबन सात आठ हो गए, तो आपके टाइम ही लगेगा नहीं। स्टोरी का भी सपोर्ट दिया है।
अच्छा, आप, आप पूछोगे अठारह पॉइंट क्यों? क्योंकि आठ दस मार्क का आया तो आप दस पॉइंट लिखोगे तो आपको सिर्फ सात या आठ देगा, आप पंद्रह अठारह पॉइंट लिखोगे तो दस में से दस देगा, और वो डिस्टिंग्विश में भी काम आएगा ना। आप पांच मार्क का डिस्टिंग्विश दस या ग्यारह लिखो तो फुल आपको फाइव ऑन फाइव दे देगा। तो अभी क्या करते हैं, हम एक टाइप्स ऑफ प्रेफरेंस फटाफट ले लेते हैं और उसका भी मैं आपको स्टोरी के साथ बता दूंगा तो आपका काम हो जाएगा। नाउ टाइप्स ऑफ प्रेफरेंस जो है वो इसमें सबसे पहला कौन सा है, आप एक चार्ट जरूर ड्रॉ करना, क्यूमुलेटिव। सपोजिटली आपने मुझे लाख रुपए दिया, रेट ऑफ डिविडेंड कितना है दस टक्का, दो हज़ार ट्वेंटी वन को दस हज़ार में तभी डिविडेंड दे नहीं पाया, प्रॉफिट नहीं था। टू थाउजेंड ट्वेंटी टू मेरे पास पैसा नहीं है, नहीं दे पाया। टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री कितना, दो, दो साल का कितना जमा हुआ है, ये साल का कितना दस हजार। सो क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस वो है जिसमें पिछले साल डिविडेंड नहीं दिया तो वो जमा होता है, और जब तक मैं तीस हजार ना दूं प्रेफरेंस शेयर होल्डर को तब तक मैं इक्विटी का डिविडेंड नहीं दे सकता, उसको क्यूमुलेटिव बोलते हैं। नॉन क्यूमुलेटिव में डिविडेंड किसी साल नहीं दिया तो गया डिविडेंड, फिर वो, वो जमा नहीं होता, क्यूमुलेटिव में जमा होता है। पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर्स, सपोजली मैं आपको दस टका डिविडेंड दिया, इक्विटी को पंद्रह टका दिया, अभी भी मेरे पास प्रॉफिट है, आपको और दो पाँच टका एक्स्ट्रा दे सकता हूँ, मतलब you can participate in the surplus profits, ठीक है। नॉन पार्टिसिपेटिंग बस उनको दस टका मिलेगा, उसके ऊपर कुछ भी नहीं मिलेगा। कन्वर्टेबल, कन्वर्टेबल क्या है, जो इक्विटी में कन्वर्ट हो जाएंगे after certain number of years at the option of preferential holder. Non convertible क्या रहेंगे, बेसिक प्रेफरेंस शेयर्स, वो कन्वर्ट नहीं होंगे। रिडीमेबल, लौटाने की तारीख दी, दी गई है उसको रिडीमेबल बोलते हैं। पेइंग बैक ऑफ कैपिटल को रिडेम्पशन बोलते हैं। ज्यादा से ज्यादा कितने साल के लिए इश्यू कर सकते हैं प्रेफरेंस, बीस साल के लिए। कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट ऑफ नाइनटीन एटी एट ने ये कंपलसरी कर दिया। पहले परमानेंट चलता था, इररिडीमेबल जिसको बोलते हैं अगला, लेकिन अभी इररिडीमेबल बैन कर दिया है, तुमको लौटाना ही होगा। कितने साल के अंदर, बीस साल के अंदर। ऐसे टाइप का शेयर जिसमें लौटाने की तारीख बीस साल या तो कम, बीस साल से ज्यादा नहीं कर सकते, कम चलेगा, उसको क्या बोलते हैं, रिडीमेबल। और लौटाने की तारीख नहीं दी गई हो तो उसको क्या बोलते हैं, इररिडीमेबल। लेकिन इररिडीमेबल अलाउड नहीं है। कितने पॉइंट सही है, आठ। या आपका एक मिनट भी नहीं, दस सेकंड के अंदर हो जाएगा इफ आप स्टोरी समझ जाओगे। आप देखो, सबसे पहले सोचो आप एक पार्टी में जाते हो, किस में जाते हो, पार्टी। मजा आ रहा है बेटा, डांस करने का मन कर रहा है? ये कौन सा है, पार्टी में जाते हो, पार्टिसिपेटिंग नॉन पार्टिसिपेटिंग, आप डांस करते हो, वहां पे एक जैसे फूड काउंटर रहता है, वहां पे एक आइसक्रीम तुमको दिखता है, गर्मी का टाइम है, तुम जाते हो, जाके बोलते हो कप में आइसक्रीम मिलेगी, cup C U, cumulative non cumulative, बोलता है कप में तो नहीं है, कोन में है। ये कोन आ गया, कन्वर्टिबल नॉन, ये देखो ये सी ओ एन। पार्टी में जाते हो, आइसक्रीम कप में मांगते हो, क्यूमुलेटिव नॉन क्यूमुलेटिव, वो बोलता है कोन में है। उतने में आपके माताजी का फोन आता है, रेडमी, आपके रेडमी मोबाइल में कहाँ पे हो, पार्टिसिपेटिंग दूसरा है लेकिन लॉजिक के तौर पर बोलो फटाफट। पार्टी मतलब कौन सा? पार्टिसिपेटिंग, नॉन पार्टिसिपेटिंग। फिर कप मतलब क्यूमुलेटिव, नॉन क्यूमुलेटिव। फिर कौन? कन्वर्टिबल, नॉन कन्वर्टिबल और रेडमी। और आपको सब और आपको सब्जेक्ट के प्रति प्रेम रहेगा तो आप ऐसे भी बोल सकते हैं cumulative, non cumulative, participating, non participating, convertible, non convertible, redeemable, irredeemable, उसके प्रति प्रेम।
Redeemable.
अब यही आप कर सकते हो शेयर्स और डिबेंचर्स का। मैं सेम पार्टी का स्टोरी भी लूंगा लेकिन उसमें एक दो पॉइंट एक्स्ट्रा है। सो आप क्या करोगे, सेम लॉजिक अप्लाई करोगे डिबेंचर्स के लिए। सो आपका स्टडी सीक्वेंस क्या होना चाहिए? Equity preference, share debentures, bonds, own capital, borrowed capital, उसके बाद types of preference, types of debentures. एक वेवलेंथ के तरफ मैं आपको लेके जा रहा हूं। अब रिटर्न अर्निंग थोड़ी देर बाद देखते हैं। Types of debentures, okay, types of debentures, इसमें क्या है? सिक्योर्ड, ये आपको चार्ट ड्रॉ करना है, ठीक है। सिक्योर्ड कैसे बोलेंगे? गिरवी रखा, सपोजिटली मैं कंपनी हूं, मैंने आपसे लाख रुपए लिया तो कुछ ना कुछ गिरवी देना पड़ेगा। सिक्योर्ड डिबेंचर वो कोलेटरल, वो गिरवी किसके पास होगा? कंपनी और डिबेंचर ट्रस्टीज के बीच एग्रीमेंट होगा, उसको बोलते हैं डिबेंचर ट्रस्ट डीड, जिसके तहत यदि मैंने आपको इंटरेस्ट नहीं दिया या पैसा लौटाया नहीं तो जो संपत्ति मैंने गिरवी दी है वो डिबेंचर ट्रस्टी बेच के डिबेंचर होल्डर्स को पैसा पेमेंट कर सकते हैं। तो ऐसे टाइप का डिबेंचर का पैसा जो गिरवी देने के बाद मिला है उसको क्या बोलते हैं? Secure debenture. उसमें भी गिरवी दो प्रकार है, मैंने जमीन बोला that's a fixed, पूरा company that's a floating charge. Unsecured भाई मैंने कुछ भी गिरवी नहीं रखा पर अभी अलाउड नहीं है। सारे डिबेंचर्स क्या होने चाहिए? सिक्योर्ड होने चाहिए। रजिस्टर्ड, अच्छा हर एक कंपनी का हेड ऑफिस कितने टाइम के अंदर होना चाहिए? कंपनी इनकॉर्पोरेशन के दिन या इनकॉर्पोरेशन के तीस दिन के अंदर, ठीक है। और उस हेड ऑफिस में क्या रहता है? अलग अलग रजिस्टर्स होते हैं। रजिस्टर ऑफ मेंबर जो कि शेयर होल्डर्स का लिस्ट होता है, रजिस्टर ऑफ डिबेंचर होल्डर्स। अभी आपने डिबेंचर खरीदा, मेरे पास रिकॉर्ड तो मेंटेन होगा, तो कंपनी के हेड ऑफिस में जिन लोगों ने डिबेंचर का पैसा दिया, कितने डिबेंचर कितना पैसा, वो एक लिस्ट, उनका नाम एक रजिस्टर में रहता है, उसको क्या बोलते हैं? Register debenture. सो आपको इंटरेस्ट देना हो तो मैं क्या करूंगा, आपका नाम निकालूंगा उसमें से कितने डिबेंचर है, पर डिबेंचर कितना इंटरेस्ट है, और आपको ऑनलाइन पेमेंट कर दूंगा, क्योंकि मेरे पास आपका नाम पता सब कुछ है। अच्छा बेरर डिबेंचर, अब बेरर डिबेंचर में कंपनी के पास नाम ब्लैंक रहता है। आपको रजिस्टर्ड डिबेंचर में मैंने आपको डिबेंचर सर्टिफिकेट दिया था, उसमें आपका नाम था। आपको किसी को बेचना है तो कंपनी के थ्रू, प्रोसीजर के थ्रू नाम चेंज होगा। बट बेरर डिबेंचर में क्या है, मैंने आपको डिबेंचर सर्टिफिकेट दिया लाइक अ ब्लैंक चेक, उसमें आपका नाम नहीं है ना मेरे पास नाम है। आपने किसी को दिया, पेमेंट लिया, हो गया ट्रांसफर। लेकिन कंपनी को कैसे पता चलेगा इंटरेस्ट किसको देना है? कंपनी के पास तो नाम नहीं है, उसमें इंटरेस्ट कूपन रहते हैं। जब ड्यू डेट आएगा इंटरेस्ट का थर्टी थर्टी सितंबर या इकतीस मार्च, जाके वो कूपन लेकर आओ, कंपनी को दो, कंपनी आपको इंटरेस्ट दे देगी। समझ में आया? तो that is called bearer. Redeemable, लौटाने की तारीख दी गई हो तो उसको रिडीमेबल बोलते हैं, लौटाने की तारीख नहीं दी गई हो उसको क्या बोलते हैं? इररिडीमेबल। कन्वर्टेबल क्या है? जो कन्वर्ट हो जाएगा इनटू शेयर्स। नॉन कन्वर्टेबल क्या है? जो कन्वर्ट नहीं होगा। जो इसमें आप देखो चार रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर्स और रिडीमेबल डिबेंचर्स का कंसेप्ट सेम है, इररिडीमेबल डिबेंचर्स और रिडीमेबल प्रेफरेंस का कंसेप्ट सेम है, कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर्स और कन्वर्टिबल डिबेंचर्स का कंसेप्ट सेम है, नॉन कन्वर्टिबल डिबेंचर्स और नॉन कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर्स का कंसेप्ट सेम है। तब टाइप्स ऑफ प्रेफरेंस और टाइप्स ऑफ डिबेंचर करोगे तो चार पॉइंट ऑटोमेटिक मैच ही होता है। आया समझ में? तो इफ यू स्टडी स्मार्टली आपका कम टाइम में ज्यादा पढ़ाई होगा। अब इसके लिए भी मैंने स्टोरी बनाई है, आपको तो स्टोरी थोड़ा अंदाजा तो आ ही गया होगा क्या स्टोरी है। Let us come to the story, types of debentures. अभी सेम मैंने आपको बताया था, आप पार्टी में जाते हो लेकिन पार्टी के वेन्यू के बाहर बाउंसर्स रहते हैं ना, सिक्योरिटी रहते हैं, फिर आप जाके टिकट खरीदते हो, एक खुद के लिए रजिस्टर्ड बैंड्स आता है, रजिस्टर कराते हो आपका नाम, और एक फ्रेंड के लिए बेयर टिकट लेते हो, नाम नहीं डालते हो, और फिर आप डांस करते हो, आप कोन में आइसक्रीम मांगते हो, उतने में आपके माताजी का फोन आ जाता है। मुझे दो पॉइंट बदलने पड़े क्योंकि पॉइंट्स अलग है ना। आप पार्टी में जाते हो, पार्टी के वेन्यू के बाहर क्या रहता है? बाउंसर्स, मतलब सिक्योरिटी, सिक्योर्ड अनसिक्योर्ड। फिर आप जाते हो टिकट काउंटर में, आप क्या कराते हो? पे करके रजिस्टर्ड कराते हो, और एक अपने फ्रेंड के लिए आ, पता नहीं कौन आने वाला है तो बैरल लेते हो, और फिर आप डांस करते हो, आप कौन में आइसक्रीम मांगते हो, कन्वर्टेबल नॉन कन्वर्टेबल, उतने में आपका मा, माता जी का आपके रेडमी मोबाइल में फोन आ जाता है। तो आपका टाइप्स ऑफ ये भी हो जाता है इसमें। सो, ये आपका हो गया। अभी एक वापस मैं पीछे जाऊंगा, आपका रिटेन अर्निंग्स बताऊंगा। रिटेन अर्निंग्स क्या है? आपका प्रॉफिट हुआ, आपने मुझे दस लाख दिया, मैंने प्रॉफिट किया एक लाख, आपको साठ हजार डिविडेंड दिया, मेरे पास कितना बचा? चालीस हजार। वो कहाँ जाएगा? रिजर्व में। उसी रिजर्व को वापस धंधे में लगाया, उसको क्या बोलते हैं? रिटेन अर्निंग्स। उसके डिटर्मिनेंट्स है। अच्छा, इसका भी मैंने एक स्टोरी बनाया, लेकिन ये चार पॉइंट नहीं, ये मैंने थोड़े से ज्यादा ऐसे पॉइंट बनाया ताकि मार्क्स ज्यादा मिले आपको। वो मैं आपको एक बार बता देता हूँ, फिर मैं आपको स्टोरी बताता हूँ। अच्छा, रिटेन अर्निंग्स का एक और नाम क्या है? प्लोइंग बैक ऑफ प्रॉफिट। एक और नाम क्या है? सेल्फ फाइनेंसिंग, ठीक है, रिटेन प्रॉफिट भी बोल सकते हैं। डिटरमिनेंट्स एज ऑफ कंपनी, ठीक है। सो ऐसे सोचो, नवी कंपनी है, उसको ये चाहिए, इन्वेस्टमेंट के लिए पैसा चाहिए। यहाँ पे तो लॉजिक क्या लगा है, ज़्यादा रिटेन नहीं कर पाएगी क्योंकि डिविडेंड शेयर होल्डर्स पैसा मांगेंगे तो ज़्यादा डिविडेंड देगी, और एस्टेब्लिश कंपनी ज़्यादा डिविडेंड देगी। अच्छा, तुम रिटेन कितना करोगे? तुम्हारा पॉकेट मनी ज़्यादा तो रिजर्व ज़्यादा, पॉकेट मनी कम तो रिजर्व कम। एटीट्यूड मैनेजमेंट रिस्क लेने के लिए, मैनेजमेंट कंजर्वेटिव है तो रिजर्व ज़्यादा रखेगा, डिविडेंड कम देगा। और मॉडर्न मैनेजमेंट है लिबरल, तो डिविडेंड ज़्यादा देगा, रिजर्व कम रखेगा। डिविडेंड पॉलिसी, कंपनी, कुछ कंपनी का स्टेबल रहता है, हर साल दस बीस टक्का दो, कुछ लोग का लिबरल ज़्यादा देना, कुछ लोग का कंजर्वेटिव कम देना। टैक्स, अच्छा गवर्नमेंट कंट्रोल, तुमको कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह से भी सबके गाइडलाइंस फॉलो करने के बाद तुम डिविडेंड सोचोगे। टैक्सेस, कंपनी पे टैक्स ज़्यादा लगा तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ज़्यादा बचेगा कम बचेगा? कम रहेगा ना, तो फिर रिजर्व में पैसा कम जाएगा। अच्छा, टैक्स गवर्नमेंट ने कम किया तो आपके पास प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ज़्यादा रहेगा, तो आपका रिजर्व ज़्यादा रहेगा। और तुमको खुद से ही एक्सपांड करना है तो आप डिविडेंड कम दोगे, रिजर्व ज़्यादा रखोगे और वही पैसे से इन्वेस्ट करोगे।
आया समझ में? कितने पॉइंट सही है? सात, ठीक है। तो इसको लर्न करने के लिए मैंने एक स्टोरी बनाया। किसको याद है स्टोरी जो मैंने बताया था? क्या बताया था? एक फार्मर रहता है, उसका एक जमीन रहता है। वैसे तो धरती माना जाता है सेवेंटी फाइव थाउजेंड ईयर्स ओल्ड है, जहाँ पे इंसान आए। और यदि सबसे पहले धरती, हवा, पानी, अग्नि, if you see the history, मेरा अंदाज से चालीस लाख साल पहले आया और धरती में इंसान पचहत्तर हजार साल पहले आया। ये मेरा रीडिंग हो जाने दो। पॉइंट नंबर वन क्या है? धरती माँ का एज ऑफ एज काफ़ी पुराना है। एक फार्मर रहता है, वो अपना टोटल अर्निंग इस धरती पे लगा, लगा देता है, पर उसके फैमिली के जो मेंबर्स हैं उनका एटीट्यूड बड़ा अजीब रहता है। वो लोग बोलते हैं हम धरती पे क्यों काम करें, हम मैनेजमेंट अच्छे तरीके से करते हैं, हम इसको भाड़े पे दे देते हैं और सामने वाला हमको डिविडेंड देगा। रेंट के बजाय क्या देगा? डिविडेंड। गवर्नमेंट तुरंत बोलता है आपको डिविडेंड मिलेगा तो हम एज गवर्नमेंट आपके इस पे टैक्स लगा देंगे। धरती नाराज हो जाती है कि कैसा एटीट्यूड है, काम नहीं करते, फुकट का पैसा चाहिए, तो भूकंप आता है। Self finance expansion. Point number one क्या है? एज ऑफ कंपनी। धरती माँ का एज बहुत पुराना है, हजारों साल पुराना है। एक फार्मर है, वो अपना टोटल अर्निंग इस धरती पे लगा चुका। उसके बाद उसके बाद फैमिली वाले का एटीट्यूड वाला अजीब रहता है, वो लोग चाहते हैं काम नहीं करना, मैनेज करना, रेंट पे देना, लेकिन रेंट के तौर पर रिटर्न में क्या आएगा? डिविडेंड। तुरंत गवर्नमेंट क्या बोलेगा? टैक्सेस। और लास्ट में सेल्फ फाइनेंस एक्सपांशन। आपको खुशी का एहसास हो रहा है? हाँ हो रहा है। डिपेंड। देखो अभी एक बात बता दो, चैप्टर का मैं स्टार्टिंग में हूँ, अभी देखो आपका क्या क्या हो गया पूरा चैप्टर। ये देखो ये हो गया, शेयर्स हो गया, फीचर्स ऑफ शेयर्स हो गया, डॉली ब्यूटी पार्लर की स्टोरी, फीचर्स ऑफ इक्विटी हो गया आपका, हम्म, ये हो गया प्रेफरेंस शेयर्स के फीचर्स हो गए, उसके बाद आपका टाइप्स ऑफ प्रेफरेंस हो गया, आपका रिटेन अर्निंग्स हो गया, आपका डिबेंचर्स हो गया, टाइप्स ऑफ डिबेंचर्स हो गया, एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट इस चैप्टर से नहीं करना है क्योंकि एक अलग से चैप्टर है पब्लिक डिपॉजिट्स, उससे करना है। तो यहाँ पे आप क्रॉस करो, यहाँ पे लिखो do from public deposit chapter. ये इस चैप्टर से नहीं करना है क्योंकि डिपॉजिट्स का बाकायदा पूरा एक चैप्टर अलग से बनाया गया है। तो यहाँ से आप इसको स्किप करोगे और अलग से चैप्टर नंबर बोलो कौन सा है पब्लिक डिपॉजिट्स नाम का, page number 80 if I am not wrong वहां पे होगा। पेज
सर सेकंड लेसन में है ना वो?
नहीं, सेकंड लेसन में नहीं है पब्लिक डिपॉजिट्स, पेज 80। हाँ कौन सा चैप्टर नंबर है?
Number five.
तो यहां से नहीं करना है, चैप्टर नंबर 5 करोगे। सर आप ऐसे जो छोड़ने का है वो पहले बोलो, हम छोड़ने के लिए एक्सपर्ट है, तुम छोड़ते भी हो और फेंकते भी हो, ठीक है। बॉन्ड, बॉन्ड के बारे में क्या बताया आपको? एक्सेप्टेंस और डिपॉजिट पेज नंबर 80 से करना, यहां से नहीं, वो अलग से जब मैं बताऊंगा बहुत प्रिय चैप्टर है मेरा पब्लिक डिपॉजिट। मेरा तो मन कर रहा है अभी ले लूं, लेकिन फिर आपको जो प्रेम का एहसास है बाद में कराएंगे। ये बॉन्ड अलग से आप करोगे, अभी लास्ट का छोटा सा बचा है वो ले लूं, एडीआर और जीडीआर। अभी लास्ट का थोड़ा सा फुल फॉर्म क्या है? American deposit receipt. GDR का फुल फॉर्म क्या है? Global receipt. मैंने आपको शेयर्स दिया, आप लोग सब अमेरिका में हो, सोचो न्यूयॉर्क, तू कहाँ पे? मियामी में बीच में, तू कहाँ? तू बहुत पत्ते खेलेगा लास वेगस में, हाँ लास वेगस में। अब तुम लोग अमेरिका में हो, अपनी कंपनी का नाम क्या है? इन्फोसिस। अपने को शेयर्स कहाँ पे लाने हैं? अमेरिका में। अमेरिकन शेयर मार्केट में इंडिया में कौन कंट्रोल करता है? SEBI, Securities and Exchange Board of India. America में कौन कंट्रोल करता है? SEC, securities exchange commission. उसके कायदे बहुत सख्त है। सो मैं क्या करता हूँ, अमेरिका में शेयर लाने के लिए मेरे को करोड़ रुपए खर्चा आएगा, प्रोसीजरल पार्ट। तो मैं क्या करूंगा, एक डिपॉजिटरी के पास 100 शेयर्स है, ठीक है, यहाँ पे 80 इश्यू करूंगा, 20 शेयर डिपॉजिटरी के पास लॉक कर दूंगा, वो 20 शेयर डिपॉजिटरी अमेरिका में एडीआर के तौर पर लॉन्च करेगा, डॉलर, वो इक्विटी शेयर का ही एक रूप है। और अमेरिका छोड़ के यूरोप में करना है तो क्या कहलाएगा? ग्लोबल डिपॉजिट रिसिप्ट। वो यूरो करेंसी में ट्रेड होता है। और एडीआर किस में ट्रेड होता है? डॉलर्स में, ठीक है। और डिविडेंड नॉर्मली मिलेगा, वो सब प्रोसीजर बाकी सब कुछ सेम है। यह देखो लंदन स्टॉक एक्सचेंज, एलएसई बोलते हैं इसको, शायद ये 1603 में फॉर्म हुआ था, ठीक है। आगे कमर्शियल बैंक्स, कमर्शियल बैंक्स क्या है? जो शॉर्ट टर्म कर्जा देता है। इसका मैं डिटेल एक्सप्लेनेशन इसलिए नहीं कर रहा हूं क्योंकि ओसी में चैप्टर नंबर फोर में दिया हुआ है डिटेल, ठीक है। लेकिन सिर्फ आपको ये चार शॉर्ट टर्म लोन समझना पड़ेगा। ओवरड्राफ्ट क्या है? आपका करंट अकाउंट है, आपका बैलेंस जीरो है, फिर भी आप चेक देते हो, आपका बैलेंस माइनस एक लाख, वो शॉर्ट टर्म माना जाएगा। सो ओवरड्राफ्ट करंट अकाउंट के अगेंस्ट मिलता है। कैश क्रेडिट, आपका बैंक अकाउंट नहीं है फिर भी आप शॉर्ट टर्म लोन लेते हो, दोनों जगह गिरवी रखना पड़ेगा। आप कैश लोन जैसे कर्जा लेते हो, डिस्काउंटिंग बिल ऑफ एक्सचेंज, आप अब आप सेलर हो, आप बायर हो, एक लाख का उधारी में बेचा, फिर आपने बिल ड्रॉ किया, उसको क्या बोलते हैं? ड्राफ्ट। आपके पास आया, आपने साइन किया, आप क्या कहलाओगे? ड्रॉई। साइन करने के बाद वो ड्राफ्ट क्या बन जाएगा? बिल ऑफ एक्सचेंज। अभी आपके पास आएगा, कितना है? एक लाख। कागज आ गया, सेक्शन फाइव नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट 1881। फिर वो मेरे पास आएगा, मैं बैंक हूँ, आपको एक लाख तुरंत चाहिए तो आप मेरे पास वो बिल ऑफ एक्सचेंज दोगे, मैं आपको नाइन्टी एट थाउजेंड दूंगा, आपको तुरंत पैसा मिल गया, मुझे दो हजार इंटरेस्ट मिल गया जिसको डिस्काउंट बोलते हैं, आपको दो महीने का उधारी मिल गया, तो इसको बिल डिस्काउंटिंग बोलते हैं। ये मैं शॉर्ट में बता रहा हूँ, ठीक है। ये ओसी में भी आएगा और इको में भी आएगा। और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन आपको करना नहीं है क्योंकि बस यह है जो लॉन्ग टर्म में है इसलिए फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन नाम है। इसके अलग अलग प्रकार है, बस एक रैंडम रीडिंग। हाँ, ये ऑब्जेक्टिव के लिए कब फर्स्ट इंडस्ट्रियल पॉलिसी आया था? 1948। और लास्ट का ट्रेड क्रेडिट, आप सेलर हो, आप बायर हो, कितने का बेचा? पचास हजार का उधारी, ठीक है। ये आपके लिए फायदेमंद कैसा है? आपने गुड्स खरीदा बट आपको कर्जा कितने महीने के लिए मिल रहा है? दो महीना। आपने पचास हजार के मोबाइल फोन्स बनाए, ठीक है। Now tell me, Apple का लैब ले लो ना, बॉम्बे में कितने का लैब बेचते हैं? पच्चीस करोड़। एक दुकान जो एप्पल का अभी नया खोला है ना, पच्चीस करोड़ का बेच रहा है। सो वो तो कैश में बेच रहा है, लेकिन उधारी में बेचा तो क्या माना जाएगा? Trade credit. तो यदि मैंने उधारी में बेचा, एक दो महीने का क्रेडिट पॉलिसी दिया, so that is called as a trade credit. ये भी तो कर्जा तुमको मिल रहा है ना, तुम दो महीने बाद पेमेंट करोगे तो आप दो महीना वो रॉ मटेरियल गुड्स इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे आप किराना शॉप है, आपने एक लाख रुपए का मैगी खरीदा, आप दो महीने बाद दोगे, लेकिन आपको एक लाख रुपए का सामान मिल गया ना मैगी का, that is called as a trade credit. मैंने शेयर डिबेंचर्स बता दिया, इक्विटी प्रेफरेंस बता दिया, ओन्ड कैपिटल बॉरोड कैपिटल, अरे खत्म भी हो गया। मेरे को तो इच्छा था बताते जाओ बताते जाओ, ठीक है। हाँ, सो आपके थोबड़े देखकर समझ में आ रहा है आपको और भी एक घंटे का लेक्चर चाहिए, चाहिए नहीं तो वीडियो पसंद आया तो आपको लाइक करना है, आ, वीडियो सब्सक्राइब, चैनल सब्सक्राइब करो, वीडियो शेयर करो फ्रेंड्स के साथ। Thank you for watching.